आज की बड़ी खबर, एक तरफ की जहां कोरोना वायरस की वजह से पूरा देश lockdown में है, वहीं पिछले 24 घंटों के दौरान भारत का सबसे गर्म शहर रहा gujarat का ahmedabad. यहां अधिकतम तापमान 44 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। तो आप देख रहे हैं कि ahmedabad में चारों ओर दुकानें और दफ्तरें बंद हैं और लोग सोच रहे हैं कि क्या है गर्मी बढ़ने का असली कारण। कब तक चैनल पे वर्क फ्रॉम होम की तरह debate फ्रॉम होम में जुड़ गए हैं मुरारी शंकर, जो एक एस्ट्रोलॉजर हैं, सुरेश जो एक कर्मचारी हैं, जॉन मैथ्यू जो एक पर्यावरण विशेषज्ञ हैं और डॉक्टर खान जो एक साइकोलॉजिस्ट हैं। साथ में है दया जो हाउसवाइफ हैं। तो आप सभी का यहाँ स्वागत है। तो मुरारी शंकर, आपको क्या लग रहा है, गर्मी बढ़ने का असली कारण क्या है?
देखिए, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के छात्रों ने एक ग्रंथ लिखा है जिसके मुताबिक मोमबत्ती की किरणों और ये थालियों की आवाज से फिलहाल मंगल ग्रह पे भी काफी कंपन है। पूरी दुनिया के साथ साथ सूर्य देवता का भी पूरे पूरा कंसंट्रेशन भारत के अगले कदम पे है। तो तब तक अंगारों की बौछार रहेगी। हाँ, एक उपाय है, पर इसके लिए एक शर्त का पालन करना रहेगा।
क्या शर्त पंडित जी? ये मंगल शनि कुछ नहीं होता। ये तो लोगों ने हाथ धो धो के पानी खत्म कर दिया और अलग अलग खाना बना बना के उसकी भाप से धरती की सतह को जैसे उबाल दिया है। इतना ही नहीं, ऊपर से पूरा दिन लूडो खेल खेल के, वेबिनार अटेंड कर कर के, ये जो टीवी, मोबाइल, कंप्यूटर की गर्मी से ओजोन लेयर में इतना छेद कर दिया, इतना छेद कर दिया कि पता नहीं चल रहा कि सांस कहाँ से ले और
अरे एक मिनट, तो आप कह रहे हैं कि मैं lockdown में केक बेक ना करूं, नई डिशेस ना बनाऊं, सोशल मीडिया पे पीछे रह जाऊं, व्हाट्सएप, टिकटॉक, इंस्टा, फेसबुक की एक एक लाइक की कीमत तुम क्या जानो मैथ्यू बाबू। और आप चाहते क्या हैं, कोरोना से बच के मैं फोमो से मर जाऊं?
यही दिक्कत है, किसी ने कुछ कहा नहीं कि लोगों के दिमाग की सीटियां बजने लगती है। ये सब उसी की गर्मी है सुजाता जी। बाहर से ज्यादा गर्मी तो लोगों के अंदर भरी पड़ी है। वातावरण गर्म हो रहा है, मेंटल स्ट्रेस, गुस्सा, डिप्रेशन, ये सब गर्म अनुभूतियां हैं। मेरा मानना है कि इसको ठंडा रखने के लिए
हाँ जी, बर्फ, बर्फ भाई साहब, बर्फ चाहिए, बर्फ, बर्फ।
हम्म, बर्फ भी एक तरीका हो सकता है, पर मेंटल स्ट्रेस के लिए।
अरे डॉक्टर साहब, मेंटल स्ट्रेस नहीं है ये, ये तो बाहर गया था, पुलिस ने पूरे शरीर पे टैटू छाप दिए समझो। बाहर निकलने वाले लोगों ने सारा बर्फ घिस घिस के पिघला दिया है।
मेरा मानना है कि ये क्लाइमेट चेंज इज़ रियल.
देखिए, स्टूडियो की गर्मी मत बढ़ाइए, शांति से काम लीजिए। और यहाँ पे हम अपने दर्शकों को बता दें कि ताजा खबरों के अनुसार भारत में lockdown को बढ़ा दिया गया है। तो बताइए, इससे क्या-क्या फायदे होंगे भारत को?
जी भारत का तो पता नहीं, पर मेरे मुंबई की घर की बालकनी से पहले ताजमहल और हिमालय दिखना शुरू हो गया और अब शायद नायग्रा फॉल्स भी दिखाई देने लगे। Thanks to lesser pollution you know.
जी मैंने तो मास्टर शेफ सीजन 101 के लिए अप्लाई किया है। अब तो मैं ऐसा खाना बनाऊंगी, ऐसा खाना बनाऊंगी कि बस।
हाँ हाँ, हमें भी भिजवाइए। इस lockdown से मुझे इतना पता चल गया है कि मेरे घर वाले इतने भी बुरे नहीं है जितने कि ये पुलिस के डंडे हैं।
अरे वो सब तो ठीक है, मैं एक दिन में मेंटल हेल्थ के 10-10 वेबिनार में हिस्सा लिया करता था। उस हिसाब से 140 वेबिनार और कर पाऊंगा।
अरे भाई, मेरा मतलब है कि सब अपने अपने में लगे हैं। अच्छा बुरा तो सब मोह माया है बस। मैं अभी भी कहता हूं कि ये सब इसलिए हो रहा है क्योंकि किसी ने मेरी शर्त नहीं सुनी। अगर मेरा एसएमएस 108 लोगों को फॉरवर्ड किया होता तो आज ये दिन नहीं देखना पड़ता। मैडम आप भी ये एसएमएस फॉरवर्ड करें तो आपके स्टूडियो में भी ठंड बनी रहेगी।
जी पंडित जी। हाँ, तो आप सबने देखा कि कैसे लोग इस सख्त गर्मी और महामारी का सामना कर रहे हैं। पंडित जी के एसएमएस का तो पता नहीं, पर इस video को जरूर से लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मैं सुजाता बनर्जी विदा लेती हूँ। देखते रहिए कब तक news.